Hello everyone, welcome to your channel global coaching classes. तो आज की इस वीडियो में जो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ये थोड़ा ट्रिकी टाइप के क्वेश्चन होते हैं और एग्जाम में बच्चों को बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं। क्यों? क्योंकि हमने हमारी टेक्स्ट बुक में दो चैप्टर पढ़ रखे हैं, जो चैप्टर नंबर थ्री है लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल और चैप्टर नंबर फोर क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तो जो चैप्टर नंबर थ्री है उसमें हमने टू वेरिएबल लेके क्वेश्चन को सॉल्व किए हैं और जो चैप्टर नंबर फोर है उसमें हमने वन वेरिएबल लेके क्वेश्चन को सॉल्व किया है। तो इस टाइप के क्वेश्चन में हम ये डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते हैं कि इसको हम वन वेरिएबल से सॉल्व करें या टू वेरिएबल से सॉल्व करें, जो कि हमारा काफ़ी टाइम कंज्यूम करता है। ठीक है, तो इस टाइप के क्वेश्चन में आपको कंफ्यूज नहीं होना है। इस टाइप के क्वेश्चन को आप वन वेरिएबल से भी कर सकते हो और टू वेरिएबल से भी सॉल्व कर सकते हो। पहले हम क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, आपको खुद समझ में आ जाएगा। देखिए इसमें क्या दे रखा है हमको, the sum of two number as well as the difference of their square is nine, find the numbers. देखिए इन्होंने क्या बोला है कि दो नंबरों का सम और उनके स्क्वायर का डिफरेंस हमको नाइन दे रखा है। क्वेश्चन समझना, उन्होंने क्या बोला है कि दो नंबरों का सम नाइन है और उन दोनों नंबरों का स्क्वायर का डिफरेंस भी नाइन है। ठीक है, तो दो कंडीशन दे रखी है, आपको क्या निकालना है, वो नंबर्स निकालना है। ठीक है, तो देखो हम यहाँ पे इसको वन वेरिएबल से सॉल्व करके देखते हैं। तो देखो हमने सपोज किया यहाँ पे कि ये क्या हो गया हमारा वन वेरिएबल, हमने सपोज किया लेट हमारा फर्स्ट नंबर हमने मान लिया एक्स है और सेकंड नंबर हमने मान लिया नाइन माइनस एक्स। क्यों मानेंगे? क्योंकि दो नंबरों का सम नाइन है, एक नंबर एक्स हो जाएगा, दूसरे को नाइन में से माइनस कर देंगे उस नंबर को तो दूसरा नंबर निकल जाएगा हमारा। तो ये दो नंबर निकल गए हमारे। ठीक है, तो ये पहली कंडीशन है, हमने ये सपोज कर लिया हमारे दो नंबरों को। अब दूसरी कंडीशन जो दे रखी थी उसके अकॉर्डिंग हम इक्वेशन बनाएंगे। तो देखो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हम क्या करेंगे, इन्होंने क्या बोला है उनके स्क्वायर का डिफरेंस नाइन दे रखा है। तो देखो इसका जैसे नाइन माइनस एक्स है, इसका स्क्वायर डिफरेंस मतलब माइनस करेंगे तो पहला नंबर हमारा एक्स स्क्वायर है, तो इनके जो स्क्वायर है उनका डिफरेंस हमको कितना दे रखा है, नाइन दे रखा है। तो इसको सॉल्व कर लो आप। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, नाइन माइनस एक्स यानी ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला यूज करेंगे। तो नाइन का स्क्वायर कितना होता है eighty one minus two A B, तो टू नाइन जा एटीन और एक्स का एक्स हो जाएगा और प्लस में बी स्क्वायर होता है तो एक्स स्क्वायर का तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा और माइनस का एक्स स्क्वायर वैसा के वैसा लिख लेंगे। यहाँ पे नाइन का नाइन आ जाएगा और देखिए यहाँ से माइनस एक्स स्क्वायर और प्लस का एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, बचेगा हमारे पास एट्टी वन, एट्टी वन प्लस का इधर आके किस में आ जाएगा माइनस में, तो एट्टीन एक्स यहाँ पे वैसा के वैसा रहा, नाइन का नाइन, एट्टी वन इधर आके आ गया माइनस में। तो यहाँ पे हो गया एक्स लिखा हमने नाइन माइनस एट्टी वन है तो एट्टी वन में से नाइन माइनस कर लेंगे तो हमारा बचेगा सेवेंटी टू। अब बड़ा नंबर माइनस का इसलिए साइन आ जाएगा माइनस का, और यहाँ पे जो एट्टीन माइनस का लिखा हुआ था वो किस में आ जाएगा इधर डिवाइड में, क्योंकि एक्स के साथ वो मल्टीप्लाई में था, तो माइनस एट्टीन किस में आ गया वो डिवाइड में, तो यहाँ से माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे एट्टीन से इसको कैंसिल कर लेते हैं, तो एट्टीन वन जा एट्टीन, एट्टीन फोर जा सेवेंटी टू, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास फोर आ जाएगी। तो देखो अब यहाँ से हम नंबर निकाल लेंगे, तो नंबर हमारे जो थे दो नंबर निकालने थे तो हमारा क्या हो जाएगा, फर्स्ट नंबर क्या हो जाएगा, फोर ही माना था एक्स यानी हमारा फोर हो जाएगा, और सेकंड नंबर जो है हमारा, सेकंड नंबर क्या हो जाएगा, 9 माइनस एक्स यानी 9 माइनस फोर, इट मीन्स 5। तो आपका ये इस क्वेश्चन के आंसर हो जाएंगे। क्लियर है? आई होप आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। यदि फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप हमको कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। चलिए तो फिर मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.